हेलो किड्स, चलिए इस वीडियो में मैं आपको ये बता रही हूँ कि मैंने कुछ कल्पना की, ऐसी कुछ कल्पना आप भी क्या करो और कोई कैसी आप दुनिया देखना चाहते हो या क्या आप कर सकते हो। देखिए जैसे एक है रेन ऑफ फ्रूटी, हम्म, मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, चलिए बुक को हटाई देती हूँ। रेन ऑफ फ्रूटी मतलब फ्रूटी की बारिश। आपको पता है फ्रूटी जो आप लोग बड़े एंजॉय करते हो, पीते हो, एक जूस, फ्रूट जूस। तो एक रेन ऑफ फ्रूटी है, यानी फ्रूटी की बारिश अगर हो तो कैसा मज़ा आए। फिर है द फ्लाइंग कार, कोई कार हो जो उड़ती हो। द रिवर ऑफ मिल्क, ठीक है। इसके बाद आप देखिए स्वीट्स पार्क, स्वीट्स पार्क मतलब ऐसे पार्क जहाँ केवल मिठाइयाँ लटकी टंगी हों, क्या मज़ा आए। और एक है बलून गार्डन, मतलब ऐसे गार्डन जहाँ प्लांट पे, जहाँ पौधों पे फूल ना होकर बलून फले हुए हों, हम जाएं और वहाँ फटाफट सारे बलून्स को तोड़ के ले आए। उसी तरह से स्वीट्स जाके खा लें। अब इन सब से मिलते जुलते मैंने कुछ चित्र भी आपको दिए हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको मैच करना है, है ना, कि कौन किससे मैच होगा। देखिए स्क्रीन पे पूरा आ नहीं पा रहा, ठीक है। अब देखिए मैचिंग में आपको जो जो दिख रहा है उसको आप मैच कीजिए और कुछ कोशिश कीजिए कि आप भी ऐसी बनाइए कुछ कार्ड्स, है ना। और कौन किसके साथ मैच करेगा ये आप मुझे बताइए। एक रह गया जो मेरा यहाँ पे है। हम्म, देखिए एक रह गया, ये भी पूरा नहीं आ पा रहा, इसे मैं कहाँ रखूँ, चलिए इधर दिखा रही हूँ। अब आप बताओ बच्चों इसमें से क्या है। सबसे पहले हम अगर हम लोग लेते हैं, आ, रेन ऑफ फ्रूटी, तो आपको कौन सा चित्र लग रहा है जिसमें कि लग रहा है फ्रूटी की बरसात हो रही है? तो आप ढूंढो इसमें से, आप भी ऐसा बना सकते हो। मेरे पास एक रह गया, इसे मैं यहाँ पे दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कि, किसमें सूट करेगा, स्पेस ही नहीं है। तो देखिए जैसे एक मैं बता देती हूँ, ये रेन ऑफ फ्रूटी क्या है, चित्र है ना, लग रहा है ना बारिश हो रही है, तो वो सिर्फ फ्रूटी यानी ऑरेंज ऑरेंज जूस गिर रहे हैं, बारिश का पानी नहीं गिर रहा है वो, तो ये इससे मैच कर जा रहा है, ये रेन ऑफ फ्रूटी से, ठीक है। अब नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ कि ये द फ्लाइंग कार, ये तो बड़ा इजी है, फ्लाइंग कार तो आपको यहीं पे दिख रहा है, तो आप इसको इससे मैच करके इधर अलग कर सकते हो, है ना। यहाँ पे हम लोग रख दिया हम लोगों ने। फिर आप देखो यहाँ है द रिवर ऑफ मिल्क, आप ढूंढिए इसमें, बाकी के काम आप कीजिए। रिवर ऑफ मिल्क कौन है, फिर स्वीट स्वीट्स पार्क कौन है? स्वीट्स पार्क मतलब जहाँ मिठाइयाँ हों या मिठाइयों के पार्क हो, जहाँ पार्क में मिठाइयाँ लटकी हों। बलून गार्डन कौन है और रिवर ऑफ मिल्क कौन है? तो ये भी आप पता लगा ही लोगे। इस तरह से ये इंटरेस्टिंग, आप भी कुछ कल्पना करो एक ऐसे दुनिया की, एक ऐसे प्लेस की, जैसे कि हमने पोएम में पढ़ा कि जिसमें कि हम लोग मैच कर सकें। और इस तरह बना बना के कार्ड्स, ये गेम खेल सकते हो आप अपने दोस्तों के साथ, है ना इनोवेटिव और बहुत मज़ेदार। ये काल्पनिक ये पोएम बहुत ही अच्छी है, आप इसे बार बार पढ़ोगे। और मैं इस पोएम को एक बार और आपको इसके, इसे पढ़ने के लिए स्पेलिंग के साथ आप याद करोगे जो डिफ़िकल्ट स्पेलिंग है, और बाद में वर्ड मीनिंग मैं और क्वेश्चन आंसर दूसरे वीडियो में बताऊंगी। फिलहाल एक बार पढ़ती हूँ पूरा पोएम सिर्फ, आप भी ऐसे पढ़ोगे। Sometimes I think of a wonderful place, the king in hut and poor in palace. ऐसे पढ़ोगे, ये प्लेस, ये palace. The queen draws water from the well, the servants are seen in gold and jewel. The sun is square, it rises from the west. Birds live in caves and animals in nest. The moon is pink, it seems so near. The sky is colorful, clean and clear. Children have wings, they fly to school. Adults have wheels, they follow traffic rule. Trees walk away from heat and dust. Bubbles bloom on plants, give fruits when they burst. Everyone is happy, all have fun. They sing and dance when work is done. If only I could, if only I could live in such a place, there would be no tears, only smile on my face. Thank you बेटा। अब आप लोग नेक्स्ट वीडियो में इसके वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर देखोगे। Okay, bye.